Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. Diwali आ गई है और आप सब लोग यही सोचने में लगे हुए होंगे कि हम इस दिवाली क्या स्पेशल बनाएं। तो आपकी इसी परेशानी को दूर करने के लिए आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ paneer masala की ये शानदार ज़बरदस्त रेसिपी। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon. Paneer masala बनाने के लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर एक एल्यूमिनियम की कढ़ाई को गैस पर गर्म होने के लिए रख दिया है। उसके अंदर डालूंगी मैं लगभग ये दो टेबलस्पून बेसन। ये paneer masala का बहुत ही सीक्रेट इंग्रेडिएंट है, जिसकी वजह से paneer masala की ग्रेवी बहुत ही गाढ़ी और काफ़ी टेस्टी लगती है। इसे हम हल्का सा रोस्ट करेंगे। इसका कलर हल्का सा चेंज होना चाहिए, जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए हमें इसी सूखी कढ़ाई के अंदर इसको रोस्ट करना है। ये देखिए इसका कलर जो है हल्का सा चेंज हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे जल्दी से, वरना ये जल जाएगा। ये देखिए मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसको साइड में रख देंगे। paneer masala बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है लगभग डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम paneer. ये होममेड paneer है। paneer हमेशा मैं घर पर ही बनाती हूँ। ये है रोस्ट किया हुआ बेसन जो कि अभी हमने किया था। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है तीन medium size की प्याज, पाँच से सात काजू, दो hari mirch, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ और दो medium size के टमाटर। साबुत मसालों में मैंने यहाँ पर लिया है लगभग चार से पाँच kali mirch, दो लौंग, दो sabut lal mirch, एक तेजपान का पत्ता, आधी चम्मच jeera, दो Dalchini के छोटे छोटे टुकड़े, एक हरी इलायची। kali mirch आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमें यहाँ पर तीन तरह के पेस्ट रेडी करने होंगे, एक अदरक, हरी मिर्च और लहसुन का, दूसरा टमाटर का, तीसरा पेस्ट प्याज और काजू का। हमें तीन अलग अलग पेस्ट रेडी करने होते हैं। हम इन सबको एक साथ इनका पेस्ट नहीं बना सकते। अब हम paneer के अंदर डालेंगे ये आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नमक। आधे से भी थोड़ा कम नमक ले रही हूँ मैं। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए मैंने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ी बहुत कमी रह गई हो तो कोई बात नहीं, हम इसे जब ऑयल के अंदर फ्राई करेंगे तभी एडजस्ट हो जाएगा। मैंने यहाँ पर एक पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। हमारा ऑयल जैसे ही गर्म होगा हम उसके अंदर डाल देंगे ये paneer, जिसके अंदर हमने सूखे मसाले डाल दिए हैं।
जब तक ये हल्के से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते हैं या फिर इनका हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता, तब तक हमें इनको फ्राई करना है लगभग दो मिनट तक। देखिए हमारे paneer के ऊपर एक गोल्डन कलर की परत आ गई है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने सारे paneer को एक प्लेट के अंदर निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। अब हम इसी कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा और तेल डालेंगे। इसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा लगेगा क्योंकि हम paneer masala बना रहे हैं। ये देखिए मैंने इसके अंदर लगभग तीन से चार टेबलस्पून तेल डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से गर्म होने देंगे।
देखिए हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसके अंदर डालेंगे ये सारे साबुत मसाले और इन सबको अच्छे से हिलाएँगे।
लगभग एक मिनट तक इसे अच्छे से तड़कने देंगे या इसे अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे काजू और प्याज का पेस्ट। हमारे ऑयल के अंदर काफ़ी झाग आ गए हैं क्योंकि हमने इसी ऑयल के अंदर paneer फ्राई किया था। अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे, अच्छी तरह मिक्स करेंगे इन सबको और लगभग एक से दो मिनट तक इसको मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। हमें सारे मसाले मीडियम फ्लेम पर ही पकाने होते हैं, इससे सब्जी का टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा आता है। देखिए हमारे प्याज अच्छे से पक चुके हैं। अब इसके अंदर डाल रही हूँ मैं ये लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। अब इसे भी हमें बहुत अच्छे से हिलाना है और लगभग एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाना है।
देखिए हमारे लहसुन और मिर्ची भी अच्छे से पक चुके हैं। इसके अंदर से ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब सबसे पहले हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये एक टेबलस्पून नमक, एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, मिर्ची कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून सूखा धनिया पाउडर। अब इसके अंदर ऐड करेंगे हम ये बेसन, जिसे कि हमने पहले ही रोस्ट करके रखा था। ये थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, मैं ये सारा नहीं डालूँगी, इसमें से थोड़ा सा बचा लूँगी। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इस स्टेज पर हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, हमें इसे ऐसे ही पकाना है ऑयल के अंदर इन सब मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करके। लगभग चार से पाँच मिनट तक हमें इसे लो फ्लेम पर पकाना है।
ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं, वापस इसके अंदर से ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब हम इसे वापस अच्छे से हिला लेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट। इसे अच्छे से मिक्स करना है। देखिए मैंने सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इस स्टेज पर हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, जिससे कि सारे मसाले जो है वो आपस में अच्छे से एडजस्ट हो जाए। पानी ऐड करने के बाद वही हमें लगभग दो से तीन मिनट तक इसे भी अच्छे से पकने देना है, जब तक कि हमारा ऑयल मसालों से सेपरेट ना होने लगे।
देखिए हमारा ऑयल मसालों से सेपरेट होने लग गया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को ये लगभग एक टेबलस्पून के करीब है। अब हमें इसे भी अच्छे से हाथों से क्रश करते हुए डालना है। इसे भी हम बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे इन मसालों के साथ। आप paneer वाली सब्जियों में कसूरी मेथी ज़रूर डालें, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और इसकी लुकिंग भी काफ़ी अच्छी लगती है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये फ्रेश दूध की मलाई। ये घर के दूध की मलाई है, आप चाहें तो इसकी जगह पे मार्केट में जो रेडीमेड कुकिंग क्रीम मिलती है अमूल की, आप वो ले सकते हैं। बट मैं हमेशा घर के दूध की फ्रेश मलाई का ही यूज़ करती हूँ और मैं आपको भी वही प्रेफर करूँगी, जहाँ तक हो सके आप घर के दूध की फ्रेश मलाई का ही यूज़ करें। अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे। ध्यान रखें, आप जब भी मसालों के अंदर दूध या दही ऐड करें, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें, वरना हमारी ग्रेवी के फटने के चांस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। अब हम इसे भी लगभग एक से दो मिनट तक पकने देंगे, जब तक कि हमारा ऑयल सेपरेट ना हो जाए इन मसालों से। देखिए मैंने इन सब मसालों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए हमारा ऑयल वापस मसालों से सेपरेट होने लगा है। अब हम इसे अच्छे से एक बार और हिला लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेश दही। ये लगभग दो टेबलस्पून के करीब है। दही आप हमेशा फ्रेश ही लें। अब इसे भी हम बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हमें इसे लगभग एक से दो मिनट तक वापस पकाना है, जब तक कि इसके अंदर से ऑयल सेपरेट होने ना लगे। हमें सारी चीज़ों को डालते जाना है और लगभग दो से तीन मिनट तक उसे वापस पकाते हुए जाना है।
अब इस बार हम इसका ढक्कन लगाकर इसे लगभग दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। ये देखिए कितना सारा ऑयल हमारे ग्रेवी के सरफेस पर आ गया है। हमारी ग्रेवी बहुत अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी। हमें यहाँ पर पानी कम ही डालना है क्योंकि paneer masala की जो ग्रेवी होती है वो काफ़ी गाढ़ी होती है। बाकी आपकी चॉइस है। मैं यहाँ पर लगभग एक से डेढ़ गिलास पानी का यूज़ करूँगी। मैंने यहाँ पर छोटी ग्लास ली है। अगर बड़ी ग्लास से लेते हैं तो ये एक बड़ी ग्लास है। अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे और मीडियम फ्लेम पर लगभग पाँच से दस मिनट के लिए इसे बॉईल होने देंगे, पकने देंगे। इसका ढक्कन लगाकर हमें इसे पकाना है इस बार। ये देखिए, दस मिनट हो चुके हैं, हमारा ऑयल सरफेस पर आ चुका है। आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छा कलर आया है। अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे और सबसे लास्ट में अब हम इसमें ऐड करेंगे ये paneer के टुकड़े या paneer के क्यूब्स। अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे और लगभग पाँच मिनट के लिए इसका ढक्कन लगाकर हाई फ्लेम पर पकाएँगे। इस बार हमें हाई फ्लेम पर पकाना है। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम ढक्कन हटाकर चेक कर लेते हैं। वापस हमारा ऑयल जो है सरफेस पर आ चुका है। आप देख सकते हैं हमारा paneer masala कितना सुंदर लग रहा है। अभी हमारी ग्रेवी जो है हल्की सी लिक्विड है, पतली है, लेकिन हमें इसकी कंसिस्टेंसी यही रखनी है क्योंकि आप देखेंगे कि 15 से 20 मिनट बाद ये काफ़ी थिक हो जाएगी, गाढ़ी हो जाएगी। मैं मैंने अभी गैस का फ्लेम लो कर दिया है। अब सबसे लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया। ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपके पास हरा धनिया नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं क्योंकि हमने इसमें कसूरी मेथी ऑलरेडी डाल दी है। आप चाहें तो इसे डाल भी सकते हैं। हमारे paneer masala की ग्रेवी जो है बिल्कुल परफेक्ट है क्योंकि हम सर्व करेंगे जब तक ये अभी से थोड़ी और थिक हो जाएगी। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारा paneer masala कितना शानदार बनकर रेडी हुआ है। इसका कलर भी कितना अच्छा आया है। आप मेरी इस paneer masala की रेसिपी को इस दिवाली पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा देती हूँ कि इसकी ग्रेवी, इसकी कंसिस्टेंसी वो क्या है।
आ रहा है ना इसे देखकर मुंह में पानी। अगर आपको मेरी ये paneer masala की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपको मेरी इसी तरह की रेसिपीज़ मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर मिल जाएगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं, या फिर आप मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर भी मेरे अदर रेसिपीज़ के लिंक को चेक कर सकते हैं। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.